हेलो, राम राम जी। आज मैं Besan ka dhokla बना रही हूँ और एक कटोरी बेसन ले लिया, आधी चम्मच हल्दी ले ली और आधी ही चम्मच नमक डाल दिया और दो चम्मच चीनी के डाल दूँगी। और चीनी डालने के बाद इसको मिला लूँगी और फिर इसमें कम कम पानी डालकर घोल तैयार करूँगी। और घोल को एक ही डायरेक्शन में चलाना है, जितना चलाओगे एक डायरेक्शन में उतना ही हल्का बनेगा घोल और स्पंजी Dhokla बनेगा। और देखो आधा गिलास भी पानी नहीं लगा इसमें। और अब इसमें एक चम्मच तेल डाल दूँगी और इसको मिला लूँगी। और सारा प्रोसेसर एक ही डायरेक्शन में करना है। अब एक कटोरी में तेल डालकर इसको मैं ग्रीस कर दूँगी और इधर पेस्ट में Eno डाल दूँगी, एक पाउच डाल दूँगी और इसके ऊपर ही मैं लेमन जूस भी डाल दूँगी। ऐसे इस तरीके से Dhokla बहुत ही स्पंजी बनता है, बिल्कुल बाज़ार जैसा बनता है, बना के देखना। और ये मैंने लेमन जूस भी डाल दिया है। अब इसको चला लूँगी, इसको कम ही चलाऊँगी। Eno डालने के बाद पेस्ट को ज़्यादा नहीं चलाना चाहिए। और अब इसको मैं कटोरी में डाल दूँगी। उधर गैस पे मैंने कढ़ाई रख रखी है, उसमें दो गिलास पानी डालकर गर्म होने के लिए रख दिया था। जब तक घोल इसमें डालूँगी, सेट करूँगी, तब तक पानी तैयार हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। और इसको अच्छी तरह से चम्मच से निकाल कर डाल दूँगी और इसको अच्छी तरह से सेट कर दूँगी। ऐसे कटोरी नीचे ऊपर नीचे करने से ये सेट हो जाता है। और उधर मेरा पानी गर्म हो गया है। स्टैंड बड़ा था इसलिए मैंने कटोरी में पानी डाल कर रख दी है बीच में। और मैं कढ़ाई में ही Dhokla बना रही हूँ। और उधर मैंने पानी तैयार करने के लिए फ्राई पैन में तेल डाल दिया और इसके बाद ये राई भी डाल दी है। बाद में हरी मिर्च भी गाल कर डाल दूँगी क्योंकि मैंने धो के और काट रखी थी। और इधर Dhokla तैयार होता रहेगा और इधर ये पानी भी तैयार हो जाएगा। Dhokla पन पकने के लिए बीस मिनट लगती हैं। बीस मिनट में अच्छी तरह से तैयार हो जाता है। और अब इसमें Kadhi patta भी डाल दूँगी और इसको अच्छी तरह चलाऊँगी। Kadhi patta भी पक जाएगा और हरी मिर्च भी तो पकी हुई है। अब इसमें पानी डाल दूँगी। एक गिलास ही पानी डालूँगी। एक गिलास ही पानी डालने के बाद इसमें दो चम्मच चीनी डालूँगी। दो चम्मच चीनी पहले डाल दी थी और जो ज़्यादा मीठा खाता है तो और भी डाल ले, मैं कम ही मीठा खाती हूँ। ये मेरी छोटी चम्मच है, बिल्कुल ही छोटी है, तो इस हिसाब से दो चम्मच सही रहेंगी। और अब इसमें लेमन जूस भी डाल दूँगी। पानी खट्टा मीठा अच्छा टेस्ट आएगा। तो अभी इसको मैं उबाल आने तक पकाऊँगी। तो इधर मेरा ये पानी में उबाल आने वाला है और उबाल आते ही इसको मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी, जब तक मेरा Dhokla तैयार हो जाएगा। Dhokla मेरा तैयार हो गया है और मैंने चाकू डाल के देख लिया था, चाकू पे नहीं लगा तो समझ लो पक गया है। और ये मैंने उतार लिया था और चाकू से इसको निकाल लिया किनारों से। और इस प्रकार बनाने से बिल्कुल बाज़ार जैसा बनता है। कभी ट्राई करके देखना, बहुत टेस्टी और स्पंजी बनता है। अब मैं इसके ऊपर प्लेट रखकर इसको पलट लूँगी। पलटने में बिल्कुल आसानी होगी। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। देखो कितना स्पंजी बना है। अब मैं इसको काट कर दिखाऊंगी आपको। तो बहुत ही स्पंजी बना है। और ये मैंने चाकू से ही काट लिया है।
काटने में भी बिल्कुल आसानी से कट रहा है क्योंकि पूरा पक गया है। और इसको दूसरे बर्तन में डालकर मैं जो पानी तैयार कर रखा है वो मिलाऊंगी। देखो एक पीस मैं उठा कर दिखाऊंगी आपको कितना स्पंजी बना है। तो देखो इसको मैं आपको दबा कर दिखाऊंगी, देखो कितना स्पंजी बना है। जहाँ से दबाती हूँ वही उतना ही आ जाता है। अब दूसरे बर्तन में डालकर इसमें पानी का घोल मिला दूंगी। जो पानी तैयार कर रखा है वो ठंडा हो गया है, अब इसमें मिला दूंगी। तो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद और सबको राम राम।